गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सेशन नाइन करेंगे opening and closing a customer service call. तो इसमें हम देखेंगे कि आज हम जब भी कोई कस्टमर सर्विस की कॉल उठाते हैं या सीएसआर जो कॉल अटेंड करता है, उसमें वो कैसे ओपनिंग करता है और कैसे क्लोजिंग करता है। आपने अगर कभी कस्टमर केयर पे कॉल किया होगा तो इतना आपको भी पता ही है कि वो हमेशा अपनी जो कॉल होती है, जो कस्टमर सर्विस कॉल होती है, उसमें अपनी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम बताते हैं और उसके बाद आपको ग्रीटिंग करते हैं, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, और आपको बोलते हैं कि हम आपकी किस तरीके से हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। तो वो होती है उनकी ओपनिंग। और जो क्लोजिंग होती है, क्लोजिंग वो जाते हुए आपसे पूछते हैं कि आप जो है हमारी जो कॉल है, हमारी जो बातचीत हुई है, कम्युनिकेशन हुई है, तो उससे आप सेटिस्फाई हैं या नहीं हैं, ठीक है, और यहाँ कॉल करने के लिए धन्यवाद। कुछ इस तरह की उनकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग रहती है कॉल्स पे, ठीक है। तो इसमें देखो स्टूडेंट्स, आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जब भी देखो सीएसआर या कोई भी कस्टमर केयर सेंटर का जो सीएसआर होता है वो कॉल अटेंड करता है तो वो क्या करता है, वो हमेशा फ़ोन पे ही बात करेगा, ठीक है। उसके फेशियल एक्सप्रेशन के फेस पे गुस्सा है क्या है, वो जो कस्टमर है उसको नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। उसके मैनर्स, उसके रिएक्शन और वो क्या कर रहा है, हाथों से कुछ कर रहा है, वो नहीं कभी किसी को दिखते हैं, जो क्योंकि बात हो रही होती है फ़ोन पे, ठीक है। बट जो वो जज करता है कस्टमर, ठीक है, सीएसआर का, वो करता है उसकी वॉइस, कि उसकी वॉइस कैसी है, आवाज़ कैसी है, आवाज़ दबी हुई आ रही है, डर के आ रही है या खुशी से आ रही है। तो कस्टमर जो सीएसआर होते हैं उनको हमेशा बोला जाता है कि थोड़ी स्माइलिंग रखें, अपनी जो आप बात करेंगे उसमें थोड़ी स्माइलिंग रखें, ठीक है। तो क्योंकि उनकी वॉइस बहुत ज़्यादा मैटर करती है, चाहे अगर जब कम्युनिकेशन होता है, बातचीत होती है कस्टमर से, तो जो भी प्रॉब्लम या क्वेरी रहती है तो वो उसको अगर सेटिस्फाई कर भी देता है, उसको सारी प्रॉब्लम बता भी देता है, बट उसकी जो वॉइस है, उसकी टोन है, वो ठीक नहीं है तो कस्टमर ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें वॉइस जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। अब बात करेंगे कि ओपनिंग द कन्वर्सेशन के, जब हम कहीं कॉल करते हैं तो कैसे ओपनिंग करनी है। तो मैंने आपको बता दिया कि इसमें क्या होता है। देखो, ग्रीटिंग करना है कस्टमर को, ठीक है, और ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना है, अपना नाम बताना है और ऑफर करना है हेल्प करने के लिए। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, good morning Airway Travels, Harpreet Kaur speaking, how may I help you. मतलब वो पूछ रहा है, अपना इंट्रोडक्शन भी दे रहा है और अब हेल्प के लिए भी पूछ रहा है, इंट्रोड्यूस और हेल्प करना, ठीक है, और ऑर्गेनाइजेशन में कॉल करने के लिए उनको बोल रहा है, ठीक है। उसके बाद आता है इसमें नेक्स्ट के क्लोजिंग कैसे करना है। क्लोजिंग यहाँ पे ऐसा है कि जब कस्टमर से सारी बातें हो गई तो क्लोजिंग के लिए भी उन्हें कुछ लाइनें दी जाती है। उसमें होता है कि वो कस्टमर से पूछते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जो जानकारी है आप उससे सेटिस्फाई हैं, ठीक है, आप इस पर वो अपने आप को री इंट्रोड्यूस करते हैं, दोबारा से बताते हैं कि आपकी बात इन पर्सन से हो रही है, ठीक है, और वो थैंक्स करते हैं कस्टमर का वंस अगेन हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कॉल करने के लिए, और टेल कस्टमर के जो मतलब हम आपकी सेवा करके या आपकी कॉल अटेंड करके बहुत खुश हुए हैं और उनको गुड बाय कर देते हैं। मतलब इस चैप्टर में इतना ही है कि ओपनिंग कैसे करते हैं और क्लोजिंग कैसे करते हैं जब भी कोई कम्युनिकेशन होती है in between C S R and a customer. ठीक है स्टूडेंट, तो इसमें मैंने एक एक्सरसाइज आपको दी है, उसको देख लेंगे। Thank you.